स्वागत है आपका अपने ही चैनल HatkePredictor में। तो आज हम बात करने वाले हैं वेस्टर्न स्टॉर्म वर्सेस Sunrisers का जो मैच होने वाला है। मैच लगभग 19 सितंबर को खेला जाएगा कल। तो यहाँ की अगर पिच रिपोर्ट की मैं बात करूँ तो जो यहाँ का पिच है बैटिंग फ्रेंडली पिच रहेगा, सिमिलर सपोर्ट करता है किसको, पेसर्स को, स्पिनर्स को उतना ज़्यादा सपोर्ट नहीं करता। मैं आपको सिनेरियोस नीचे सब बता दूंगा। ब्रिस्टल काउंटी ग्राउंड पे मैच खेला जा रहा है, तो ब्रिस्टल का यहाँ पे ओडीआई स्टैटिस्टिक्स देख लो एक बार। यहाँ पे 21 मैच खेला गया है, बैटिंग फर्स्ट ने 7 जीता है मतलब 41% है, बैटिंग सेकंड ने 10 जीता है मतलब 59% बैटिंग सेकंड ने जीता है। तो स्लाइटली एडवांटेज है सेकंड बैटिंग वालों को। अबेंडन यहाँ पे 4 हो गया है और ये टॉस बैटेड फील्डेड का तो उतना कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, ये तीन चीज़ इंपॉर्टेंट रहेगा, इसको आप एक बार देख लो। हाईएस्ट टोटल यहाँ पे इंग्लैंड का बना था 369 फॉर 9 था 50 ओवर में वर्सेस वेस्ट इंडीज सितंबर 24 2017 में। लोएस्ट टोटल यहाँ पे जिम्बाब्वे का था 92 पे ऑल आउट हो गई थी वर्सेस किस पे, ऑस्ट्रेलिया पे। तो इतना मान के ये नहीं चलेंगे कि यहाँ पे अच्छा मुकाबला हुआ था क्योंकि ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट था तो जिम्बाब्वे तो ऑल आउट होना ही था, तो बहुत जल्दी भी ऑल आउट हो गई थी और वो भी बहुत पुराना मैच था 2003 का। 300 प्लस टोटल 7 बार यहाँ पे गया, रन्स पर ओवर 5.25 रन्स बनते हैं हर ओवर पे और हर विकेट पे मतलब 32 रन स्कोर होने पे एक एवरेज विकेट गिरता है यहाँ पे। ऐसा यहाँ का स्टैटिस्टिक्स है, तो ये थोड़ा बहुत देख लो इसमें, सिर्फ के बैटिंग सेकंड के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। तो चलो नीचे देखते हैं अभी लास्ट रिसेंट मैचेस यहाँ पे क्या हुआ था। मतलब ये इसी सीज़न का है, RachaelHayhoeFlintTrophy का यहाँ पे 2 मैचेस हुआ है। तो यहाँ पे देखो 31 अगस्त को ये मैच खेला गया था। सदर्न वाइपर्स ने 261 किया था 7 विकेट के नुकसान पे और वेस्टर्न स्टॉर्म्स ने 239 पे ऑल आउट हो गई थी वेस्टर्न स्टॉर्म्स। तो यहाँ पे विकेट्स टोटल फर्स्ट इनिंग्स में 3 फास्ट को 3 स्पिन को और सेकेंड इनिंग्स में पूरा 10 विकेट फास्ट को गया था। यहाँ पे ये इसलिए मैंने बोल्ड नहीं किया है क्योंकि ये इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा, क्योंकि ये सदर्न वाइपर्स का रिकॉर्ड था। आप यहाँ पे वेस्टर्न स्टॉर्म का देख लो, फी मॉरिस ने 4 रन किए थे, 1 विकेट लिया था। सोफी लॉफ ने 60 रन बनाए थे और जॉर्जिया हेनेसी 4 रन पे 1 विकेट, मतलब 4 रन स्कोर करके 1 विकेट लिया था। तो सेकंड मैच का एक बार बात कर लेते हैं। 11 सितंबर को खेला गया था 2020 में। यहाँ पे एस सी एस ने, साउथ ईस्ट स्टार्स ने 212 किए थे 9 विकेट के नुकसान पे। विकेट कितना गिरा था, 7 विकेट फास्ट को गया था, 1 विकेट स्पिन को गया था और 1 रन आउट हो गया था। और वही सेकेंड इनिंग्स में 215 पे 3 वेस्टर्न स्टॉर्म्स ने चेस कर लिया था। मतलब वेस्टर्न स्टॉर्म यहाँ पे 2 मैचेस खेल चुकी है और ये अभी जो खेल रही है वो थर्ड मैच है सेम वेन्यू पे। वो ध्यान में रख के चलना क्योंकि वेस्टर्न स्टॉर्म को इस पिच के बारे में बहुत अच्छे से पता है जितना के अपोजिट टीम को, Sunrisers को पता है। तो वेस्टर्न स्टॉर्म्स थोड़ा एडवांटेज में रहेंगे और मेरे हिसाब से वेस्टर्न स्टॉर्म ही यहाँ पे स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्गेस्ट टीम है। मैं आपको नीचे पूरा सिनेरियोस में आपको बता दूंगा कि क्या क्या हो सकता है। तो यहाँ पे सेकंड इनिंग्स में 2 फास्ट 1 स्पिन को गया था। सोफी लफ यहाँ पे 104 रन बनाते हुए दिखी थी। Georgia Hennessy 86 run plus 3 wicket, Alex Griffith 2 wicket, Filler, Hutchins और कॉर्ने एक एक विकेट लेके गए थे।
ये देख लो, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। यहाँ पे टोटल कंक्लूजन मैं यहाँ पे दिया है मैंने, तो यह ये आपको इंपॉर्टेंट रहेगा। टोटल रन स्कोर 473 रन यहाँ पे फर्स्ट इनिंग्स में बने थे। टोटल विकेट 16 गिरी थी फर्स्ट इनिंग्स में, फास्ट को 10 मिला था, स्पिन को 4 विकेट। वही सेकेंड इनिंग्स की बात करूं तो यहाँ पे भी रन्स बने थे 454 रन्स, टोटल विकेट 13 गिरे थे, पूरा 12 फास्ट को मिले हैं और एक स्पिन को। तो यहाँ से आप ये अंदाज़ा लगा सकते हो कि रन्स यहाँ पे बन सकता है, आराम से रन्स बनेगा। 220 240 प्लस आपको देखने को मिलेगा। अगर वेस्टर्न स्टॉर्म फर्स्ट बैटिंग करे ना तो आपको 250 प्लस देखने को मिलेगा। अगर सनराइजर्स फर्स्ट बैटिंग कर ले तो आपको यहाँ पे टारगेट कम होता हुआ भी दिख सकता है, क्योंकि सनराइजर्स उतना स्ट्रांग टीम नहीं है और फास्ट बॉलर्स को यहाँ पे एडवांटेज मिल रहा है, स्पिनर्स को उतना विकेट नहीं मिल रहा। स्पिनर्स को देखो सिर्फ 5 ही विकेट मिला है और वही फास्ट बॉलर्स को 22 विकेट मिला है। तो वो ध्यान में रख के चलना, स्पिनर थोड़ा कम ही पिक करना, फास्ट बॉलर्स को प्रीफर करना। मैं आपको नीचे पूरा डिटेल्स बता दूंगा कि कितना फास्ट है, कौन कौन सा फास्ट बॉलर्स है और कौन कौन सा स्पिन बॉलर्स है, नीचे आपको सब कुछ पता चल जाएगा। टोटल रन्स की अगर बात करूं यहाँ पे दोनों इनिंग्स में तो 927 रन्स बना हुआ है दो मैचेस में, टोटल 4 इनिंग्स का मिला के। टोटल विकेट्स गिरा है 29, तो यहाँ पे फास्ट को मिला 22, स्पिन को मिला 5, तो दो रन आउट हुआ था। तो यहाँ से आपको एग्जैक्ट एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा कि फास्ट बॉलर्स यहाँ पे बहुत हेल्पफुल रह रहे हैं। पूरा वीडियो अगर आप देख लेंगे तो आप कहीं पे भी मिस मत करना, पूरा वीडियो देख लेना, इसमें सारा डिटेल्स आपको दिया हुआ है। मुझे ग्रैंड लीग चाहिए भाई, जो भी वीडियो देख रहा है ना उनसे मेरा यही एक ये ऑप्शन है कि ग्रैंड लीग जीतो इस मैच में। बहुत अच्छा मैच है ग्रैंड लीग के लिए, सही से टीम बनाओ, अपना आधा घंटा दे दो लास्ट में, जब मैच स्टार्ट होने से पहले जैसे ही लाइनअप आएगा 20-25 मिनट पूरा लगा दो 11 टीम के पीछे, आप जरूर ग्रैंड लीग जीत सकते हो अगर पूरा वीडियो आप देख लोगे और ग्रैंड लीग प्लेयर्स जो मैं बताता हूँ उन पर आप फोकस करोगे तो। फाइनल अपडेट के लिए टेलीग्राम पे जुड़ जाओ, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, HatkePredictor dream11 free teams के नाम से है। और अगर यूट्यूब चैनल पे भैया सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब कर दो, सब्सक्राइब और लाइक करने में पैसा थोड़ी लगता है। तो चलो सब्सक्राइब का तो बाद में भी देख लेंगे, अगर नहीं करना चाहते तो आपकी मर्जी है, फोर्स भी नहीं कर रहा हूँ, सब्सक्राइब कर लो। अगर आपको लगता है कि अच्छी इन्फॉर्मेशन मैं दे रहा हूँ तो आप सब्सक्राइब कर सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लास्ट मैच का अगर हेड टू हेड परफॉर्मेंस की यहाँ पे बात करूँ ना मैं, तो वेस्टर्न स्टॉर्म वर्सेस सनराइजर्स में देखो वेस्टर्न स्टॉर्म ने फर्स्ट बैटिंग करते हुए 265 स्कोर किया था 6 विकेट के नुकसान पे, और वही सनराइजर्स 179 पे ऑल आउट हो गई थी। तो यही सिनेरियो आपको फिर से देखने को मिल सकता है यहाँ पे। वेस्टर्न स्टॉर्म ज़्यादा, वेस्टर्न स्टॉर्म अगर बैटिंग करेगी फर्स्ट तो हाई स्कोर बनेगा, सनराइजर्स करेगी तो लो स्कोर बनेगा। फर्स्ट इनिंग्स में देखो दो फास्ट गिरा था वेस्टर्न स्टॉर्म के बैटिंग के टाइम पे, दो विकेट फास्ट को गया था, तीन विकेट स्पिन को। वही सनराइजर्स जब बैटिंग कर रही थी तो चार विकेट फास्ट को, छः विकेट स्पिन को गया था, लेकिन ये दूसरे पिच पे था, अभी जो मैच हो रहा है वो दूसरे पिच पे हो रहा है।
यहाँ पे अगर बात करूँ तो पाँच विकेट फ़ी मॉरिस ने लिया था, चौबीस रन भी स्कोर किया था, right arm off break bowler है। यहाँ पे मेंशन किया हुआ है ना आर ए ओ बी मतलब right arm off break, right arm medium, right arm medium, slow left arm orthodox, तो ये ऐसा मेंशन किया हुआ है, तो इससे आपको इजीली पता चल जाएगा कि कौन सा बॉलर फास्ट है, कौन सा बॉलर स्पिन करता है। सोफी लोफ ने 85 स्कोर किया था, जॉर्जिया हेनेसी चार रन एक विकेट, एलेक्स ग्रिफिथ्स बहुत अच्छी बैटिंग करते हुए 43 रन प्लस एक विकेट, लॉरेन फिलर ने दो विकेट लिया था और हचिन्स ने एक विकेट लिया था। वही सनराइजर्स परफॉर्मर्स की बात करूं तो केटी ओल्फे ने तीन रन किए थे और एक विकेट लिया था। जोएन्ने गार्डर ने 54 रन प्लस एक विकेट, मैक्लियोड ने एक विकेट लिया था, लेकिन मैक्लियोड को भूल जाओ, मैक्लियोड यहाँ पे खेलेगी नहीं। सोनाली पटेल ने एक विकेट लिया था, स्क्रीवेंस ने 26 रन करते हुए एक विकेट और दत्तानी 27 रन करते हुए एक विकेट। दत्तानी का एक चीज़ ध्यान में रखो, इनको पूरा ओवर नहीं मिल रहा है, जितना भी इनका पाँच मैचेस हुआ है टोटल, हर मैच में दो ओवर या चार ओवर करते हुए ही दिखी है, पाँच ओवर भी डालते हुए मुझे किसी एक मैच में भी नहीं दिखी, तो इस पर थोड़ा ध्यान देना, बॉलिंग कम कर रही है, बैटिंग आपको मिडिल ऑर्डर में करते हुए दिख जाएगी। पॉइंट्स टेबल की बात करो तो वेस्टर्न स्टॉर्म पाँच मैचेस खेल चुकी है, चौदह पॉइंट पे है, और वही सनराइजर्स पाँच मैचेस जीरो पॉइंट्स पे है, एक मैच भी अभी तक जीती नहीं है, बहुत वीक टीम है इस टूर्नामेंट में, तो वो ध्यान में वो भी रख के चलो। वही वेस्टर्न स्टॉर्म का ये पूरा स्क्वाड का डिटेल्स है, एक बार देख लो आप चाहो तो पॉज करके, मैं अगर एक्सप्लेन करता जाऊंगा तो वीडियो लंबा हो जाएगा। तो चलो प्लेयर स्टैट्स की बात कर लेते हैं। वेस्टर्न स्टॉर्म की अगर बात करूँ ना प्लेयर स्टैट्स की मैं, तो एबी वाइब्रो विकेट कीपिंग सेक्शन से अभी तक इनको चांस नहीं मिला, अगर चांस मिलता है तो ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर सकते हो एबी वाइब्रो को। नेट रोहित बहुत अच्छे फॉर्म में चल रही है, लास्ट मैच में फिफ्टी प्लस करके भी आ रही है। और यहाँ से डेनियल जिप्सन, डेनियल जिप्सन अगर खेलती है ना भैया तो small league plus grand league दोनों में मैं प्रेफर करूंगा डेनियल जिप्सन को, बहुत अच्छी प्लेयर है। देखो यहाँ पे 132 इनिंग्स में 3314 रन किया हुआ है, हाईएस्ट 129 का है और एवरेज भी अच्छा है 28 का, और पार्ट टाइम बॉलर भी है, 135 विकेट्स भी निकाला हुआ है। लास्ट टाइम भी मैंने आपको बताया था जब वेस्टर्न स्टॉर्म्स का मैच चल रहा था, तो इसीलिए इनका स्टैट्स मैं उतना एक्सप्लेन नहीं करूंगा क्योंकि इसके प्लेयर्स के बारे में आपको पता ही रहेगा। एक बार आप चाहो तो पॉज करके देख लो। Emma Corne, Georgia Hennessy, Sophie Luff, Lauren Parfitt, Fi Morris, Alex Griffiths है। एड्सकॉम्बे को भी आप ट्राई कर सकते हो, एड्सकॉम्बे भी थोड़ी बहुत अच्छी प्लेयर ही है, उतनी ख़राब प्लेयर भी नहीं है एड्सकॉम्बे, लेकिन परफॉर्मेंस थोड़ा बिगड़ गया 2020 में, लेकिन प्लेयर बहुत अच्छी है। हचिन्स स्पिनर है, Lauren Filer right arm medium, Niamh Holland right arm medium और क्लेयर निकोलस। क्लेयर निकोलस का चांसेस कम लग रहा है खेलने का, तो इनकी बात नहीं करेंगे। अगर खेलती है तो मैं इसका स्टैट्स आपको एक बार फिर से आपको बता दूंगा लाइनअप्स के बाद। चांसेस तो बहुत कम है खेलने का।
प्रोबेबल इलेवन की बात करूँ और बैटिंग ऑर्डर की बात करूँ तो फी मॉरिस और लॉरेन परफिट आपको यहाँ पे ओपन करते हुए दिख सकते हैं। वन डाउन पे सोफी लव और टू डाउन पे जॉर्जिया हेनेसी बैटिंग करते हुए आपको दिख सकते हैं। अब ये आप सोचोगे कि ये कलर कलर क्यों करके रखा है, तो मैं आपको समझा देता हूँ भैया मैंने कलर क्यों किया, आपके लिए ही किया है। देखो जो ब्लू कलर किया है ना वो मस्ट पिक प्लेयर्स हैं ब्लू कलर्स में, और जो पिंक कलर मैंने रखा हुआ है वो सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए प्रीफर करो, स्मॉल लीग में मत लो उनको, क्योंकि ज़्यादातर आपको पॉइंट देते हुए नहीं दिखेंगे। अगर देंगे ग्रैंड लीग में तो बहुत अच्छा रहेगा, ग्रैंड लीग के लिए प्रेफर करो। और ये जो रेड कलर में दिया हुआ है ये ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग दोनों में आप इनको प्रेफर कर सकते हो। और ये मस्ट पिक प्लेयर्स है, ब्लू कलर का जो बताया था ना मस्ट पिक प्लेयर्स है, इनको छोड़ना ही नहीं है, ग्रैंड लीग हो या स्मॉल लीग हो। तो यहाँ पे जिसको कलर ही नहीं दिया, ब्लैक कलर में छोड़ दिया, उनको मैं प्रीफर ही नहीं कर रहा हूँ, स्मॉल लीग हो या ग्रैंड लीग हो, मैं बिल्कुल प्रीफर नहीं कर रहा हूँ। आप चाहो तो लेके चल सकते हो, आपको रोक भी नहीं रहा हूँ, लेकिन मैं प्रीफर नहीं कर रहा हूँ, ना तो ग्रैंड लीग में ना तो स्मॉल लीग में। लेकिन मजबूरी है, इन दोनों में से किसी एक को लेना ही पड़ेगा। बॉलर्स में उतना कोई अच्छा ऑप्शन नहीं है, मैं आपको वो भी बता दूंगा जब ड्रीम इलेवन टीम डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे एक बार इनका रिसेंट फॉर्म देख लो। लास्ट मैच में 33 रन प्लस एक विकेट करके आ रही है फी मॉरिस। लॉरेन परफिट ने 10 रन स्कोर किया था, सोफी लव 79। सोफी लव का देखो आप कैप्टन वाइस कैप्टन भी करके चल सकते हो। लास्ट चार मैचेस से बहुत अच्छे फॉर्म में चल रही है, 60, 85, 104 not out और प्लस 79। जॉर्जिया हेनेसी रन थोड़ा कम बना रही है, लेकिन आपको बॉलिंग में पूरा 10 ओवर डालते हुए दिखेगी, विकेट भी निकालते हुए इस मैच में दिख सकती है। देखो यहाँ पे चार विकेट निकाला, एक विकेट निकाला, एक विकेट, तीन विकेट। लास्ट मैच में ही विकेट लेस गई थी, लेकिन इस मैच में आपको विकेट निकालते हुए दिख सकती है। नेट राइट का स्टार्टिंग में थोड़ा फॉर्म गड़बड़ा गया था, लेकिन लास्ट मैच में 68 स्कोर करके आ रही है। और यहाँ से ग्रिफिथ्स की बात करूँ तो ग्रिफिथ्स को बैटिंग में उतना मौका नहीं मिल रहा है। इन्हीं मैच मतलब इसी अपोजिट टीम पे जब हेड टू हेड का मैच हुआ था तब मिला था, जहाँ पे 43 रन स्कोर किया था और लास्ट मैच में 15 रन प्लस 0 विकेट। एड्सकॉम्बे की बात करूँ तो एक मैच में बैटिंग का मौका नहीं मिला, 10 रन प्लस 0 विकेट। एमा कौर ने 12 रन 0 विकेट, एक, एक विकेट उससे पहले के मैच में लिया हुआ था। होलैंड को पता नहीं टीम में क्यों रखे हैं, ना तो बॉलिंग दे रहे हैं ना तो बैटिंग में प्रमोट कर रहे हैं ऊपर। होलैंड को बैटिंग का भी चांसेस बहुत कम मिल रहा है और बॉलिंग इनको मिल ही नहीं रही है। एक ही मैच में सिर्फ बॉलिंग किया है, बाकी चार मैचेस में तो खेली है लेकिन बॉलिंग नहीं की है, वो ध्यान में रख के चलना। हचिन्स एक बहुत अच्छी स्पिनर है, आपको अपने दिन पे कभी भी विकेट ज़्यादा लेते हुए दिख सकती है, मगर इस पिच पे थोड़ा सपोर्ट नहीं कर रहा है स्पिनर्स को, तो प्रेफर नहीं कर रहा हूँ हचिन्स को। लॉरेन फिलर आप ले सकते हो, Lauren Filer right arm medium bowler है, तो यहाँ पे पेसर्स को सपोर्ट कर रहा है, तो लॉरेन फिलर एक अच्छी पिक रहेगी अगर इन दोनों में कंपेयर कर रहे हो तो। इन दोनों से अगर आपको लेना है तो लॉरेन फिलर ले लो। बेंच प्लेयर्स में एबी वाइब्रो, डैनियल जिप्सन और क्लेयर निकोलस आपको देखने को मिलेंगे। निकोलस का खेलने का चांसेस कम है, ये दो प्लेयर को चांस मिल सकता है। एबी वाइब्रो और डैनियल जिप्सन को अभी तक चांस नहीं दिया है, देखते हैं कि क्या होगा। ये किया सुपर लीग का कुछ इनका स्टैट्स है वेस्टर्न स्टॉर्म्स का, एक बार देख लो अगर आप चाहते हो तो, नहीं तो स्क्रॉल नहीं तो मैं स्क्रॉल डाउन करता हूँ।
नीचे चलते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लग रहा होगा। अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो और शेयर भी कर दो अगर चाहते हो तो। अगर आपको लग रहा है कि आपका भाई आपको पूरी इन्फॉर्मेशन दे रहा है, सही से आपको एक्सप्लेन कर रहा है और आपको टीम बनाने में कोई दिक्कत नहीं हो रही, तो तब आप शेयर कर सकते हो और कमेंट भी करके मुझे बता सकते हो। रिप्लाई तो ज़रूर मिलेगा, कोई जो भी कमेंट करेगा उसको रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। ऐसा नहीं है कि मैं रिप्लाई नहीं करूँगा कमेंट पढ़ के। तो चलो Sunrisers की बात कर लेते हैं। Sunrisers के अगर प्लेयर स्टैट्स एक बार देख लो, क्योंकि ये ड्रीम इलेवन में इनका फर्स्ट मैच चल रहा है, प्लेयर स्टैट्स इंपॉर्टेंट रहेगा सन Sunrisers का। अमारा केर आपको, अमारा केर यहाँ पे कैप्टन है टीम की और आपको ओपन करते हुए भी दिख जाएगी। 228 इनिंग्स में 4402 रन्स किया हुआ, हाईएस्ट 105 है, एवरेज 23 का है। विकेट्स 22 निकाला है, लेकिन बहुत रेयर बॉलिंग करती है। बॉलिंग से उम्मीद मत रखना क्योंकि विकेट कीपिंग करेगी तो बॉलिंग नहीं करेगी। स्कारलेट ह्यूग्स भी एक अच्छी प्लेयर है, 84 इनिंग्स में 940 रन्स किया हुआ, हाईएस्ट 128 not out है, एवरेज 15 है। एवरेज एवरेज बैट्समैन है, डिसेंट स्कोर करके दे सकती है आपको, 20-25 रन करते हुए दिख सकती है अगर खेलेगी तो। कॉर्डेलिया ग्रिफिथ की बात करूँ तो 8 मैच टोटल इसने खेला है, 6 इनिंग्स में 95 रन स्कोर किया, हाईएस्ट 39 not out है, एवरेज 23 का। कभी कभार बॉलिंग करते हुए भी दिख सकती है, 4 विकेट भी निकाला हुआ है। हेले ब्राउन एक बहुत अच्छी प्लेयर है। हेले ब्राउन लास्ट मैच एक ही मैच खेली हुई है, आप इसको जरूर ट्राई करना ग्रैंड लीग में, वाइस कैप्टन भी करके ट्राई कर सकते हो हेले ब्राउन को। 64 इनिंग्स में 1160 रन किया हुआ है, हाईएस्ट 111 not out है। 2019 में यह 111 किया हुआ है, 2020 में अभी बड़ी पारी बाकी है, कभी भी लगा सकती है। एवरेज 23 का है। वही केटी मिडवुड की बात करूँ तो ये एक ही प्लेयर है जो मुझे अच्छी लगी इस टीम से, ये और जोन्ने गार्डनर और स्क्रीवंस, तीन प्लेयर तीन प्लेयर मुझे अच्छे लगे थे, लेकिन सबसे ज़्यादा अच्छी मुझे केटी मिडवुड ही लगी थी। 131 इनिंग्स में 2614 रन्स किया हुआ, हाईएस्ट 91 not out है, एवरेज 25 है और विकेट्स भी 91 निकाला हुआ है। रेगुलर बॉलर नहीं है, पार्ट टाइम बॉलर है, लेकिन इस सीज़न में हर हर मैच में बॉलिंग करते हुए दिखी है, तो इस मैच में भी एक्सपेक्टेड है कि बॉलिंग करेगी। मिया रॉगर्स 90 इनिंग्स में 1304 रन्स, मतलब 1304 रन्स, हाईएस्ट 78, एवरेज 18 का। मिया रॉगर्स मुझे उतनी इंपॉर्टेंट नहीं लगी। केली कैस्टल को आप चाहो तो ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। 162 इनिंग्स 2298 रन्स है, मतलब दो हज़ार two thousand two hundred and ninety eight run है, हाईएस्ट 108 का है, लेकिन यह जो हाईएस्ट है वो बहुत पुराना है, 2017 में या 16 में शायद किया है। एवरेज 17 का, विकेट्स 124 निकाला हुआ है, लेकिन रेगुलर बॉलिंग नहीं कर रही है इस सीज़न, कभी कभार बॉलिंग करते हुए दिख रही है। जोन्ने गार्डन गार्डनर की बात करूँ तो बहुत अच्छी प्लेयर है, right handed batsman plus right arm off break bowler है, स्पिनर है। 124 इनिंग्स में 1738 रन किया हुआ है, हाईएस्ट 86 का, एवरेज 18 का। नवमी दत्तानी आपको बैटिंग से पॉइंट दे सकती है, बॉलिंग से उतना ज़्यादा उम्मीद मत रखना क्योंकि ओवर्स ज़्यादा नहीं मिल रहे हैं, क्या पता इस मैच में मिल जाए, श्योर नहीं हूँ, लेकिन लास्ट मैच के कंपैरिजन पे ओवर्स थोड़ा कम ही मिला है। हर मैच में 2 या 4 ओवर तक मैक्सिमम इनको दिया जा रहा है। 117 इनिंग्स में 1639 रन किया हुआ, हाईएस्ट 109 का, एवरेज बहुत कम है 15 का, और 100 विकेट भी निकाला हुआ है।
वही ग्रेस स्क्रीवेंस की बात करूँ तो ये भी स्पिनर है, स्लो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है। 141 इनिंग्स में भैया 3940 रन किया, मतलब और एक और 60 रन जोड़ लो तो 4000 रन के लगभग स्कोर किया है। हाईएस्ट एक सौ तेईस का है और एवरेज बहुत अच्छा है ग्रेस स्क्रीवेंस का, 45 का एवरेज है, 80 विकेट भी निकाला हुआ है। अगर स्पिन पे सपोर्ट कर दे थोड़ा बहुत पिच तो ग्रेस स्क्रीवेंस को विकेट मिल सकता है। केटी उल्फे की बात करूं तो राइट आर्म मीडियम बॉलर है, 87 इनिंग्स में 429 रन्स किया हुआ है और 87 विकेट्स लिया हुआ है। इनका सिलेक्शन ड्रीम इलेवन पे बहुत ज़्यादा है, लेकिन मैं इनको पिक नहीं कर रहा हूँ, आप चाहो तो पिक कर सकते हो अपनी टीम में। गाया गोले की बात करूँ तो इसका पूरा नाम गायत्री गोले है, राइट आर्म फास्ट बॉलर है, 130 इनिंग्स 418 रन 70 विकेट निकाला हुआ है। एमिली थॉर्प की बात करूँ तो right arm leg spin bowler है, 63 मैचेस में 105 रन प्लस 61 विकेट्स भी लिया हुआ है। यहाँ से सोना बॉलिंग सेक्शन की अगर बात करूँ तो सोनाली पटेल एक अच्छी बॉलर है, 95 मैचेस में 1087 रन किया हुआ है और 80 विकेट भी निकाला हुआ है। अगर सोनाली पटेल को बैटिंग का मौका मिल जाए तो आपको 10 से 20 रन करते हुए भी दिख सकती है सोनाली पटेल। तो चलो इनकी प्रोबेबल 11 और बैटिंग ऑर्डर मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। आई अमरा केर और यहाँ से सी ग्रिफिथ आपको ओपन करते हुए दिख सकते हैं। वन डाउन पे यहाँ पे मैक्लियोड खेला करती थी, लेकिन इन ड्रीम इलेवन पे मैक्लियोड का नाम मेंशन नहीं है। शायद ड्रीम इलेवन ऐड करेगा या फिर मैक्लियोड इस मैच में खे, नहीं खेलेगी। मैं इसका अगर कुछ अपडेट मिलता है मैक्लियोड का तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। अभी तक मुझे कुछ इनका ऑफिशियल वेबसाइट से या ऑफिशियल टीम से कोई अपडेट्स यहाँ पे मौजूद नहीं है। मैक्लियोड का तो आप फिलहाल के लिए छोड़ दो। नवमी दत्तानी टू डाउन पे आपको बैटिंग करते हुए दिखेगी। पहले मैच में 42 किया, बॉलिंग नहीं की। दूसरे मैच में दो रन जीरो विकेट। तीसरे मैच में 27 run zero wicket, 20 run zero wicket, 33 run zero wicket. तो यहाँ पे आप देख सकते हो विकेट नहीं मिल रहा है। क्यों नहीं मिल रहा है? क्योंकि वो ओवर्स दो या चार ही डाल रही है, ओवर ज़्यादा नहीं डाल रही है और बैटिंग में थोड़ा परफॉर्मेंस अच्छा है, ट्वेंटी प्लस आपको स्कोर करते हुए दिख रही है। ग्रिफिथ का प्लेयर अच्छी है लेकिन वो स्कोर्स उतना ज़्यादा नहीं है, पंद्रह एक और सत्ताईस। अमारा केर का एक मैच में बहुत अच्छा स्कोर था 99 का और दो मैचेस में भैया डकआउट हो गई, फिर छः रन किया, फिर चार, पहले मैच में चार रन किया है। तो मुझे लग रहा है इस मैच में कुछ बड़ा कर सकती है, थर्टी प्लस आपको स्कोर करते हुए दिख सकती है। वही हेज ब्राउन की बात करूँ तो एक ही मैच में मौका मिला, सोलह रन किया हुआ है। हेज ब्राउन को आप चाहो तो ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। केटी कैस्टल को आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। आठ रन एक विकेट, पच्चीस रन बॉलिंग नहीं की, आठ रन जीरो विकेट, चौबीस रन बॉलिंग नहीं की और डकआउट हो गई थी, बॉलिंग नहीं की। तो इसीलिए मैं ऊपर आपको बता रहा था ना कि रेगुलर बॉलिंग करते हुए नहीं दिखी थी। तो देखो यहाँ पे तीन मैचेस में बॉलिंग नहीं की है, सिर्फ दो मैचेस में बॉलिंग की है जहाँ पे एक विकेट निकाला हुआ है और रन्स भी उतना ज़्यादा बना नहीं रही है, पच्चीस और चौबीस दो मैचेस में ट्वेंटी प्लस रन्स देखने को मिला था।
चलो अब ब्लू कलर स्टार्ट हो गया, मस्ट पिक प्लेयर्स यहाँ पे हैं। तो देखो जे गार्डनर तेरह रन जीरो विकेट पहले मैच में, पच्चीस रन दो विकेट, फिफ्टी फोर रन एक विकेट, थर्टी नाइन रन एक विकेट और यहाँ पे थर्टी रन जीरो विकेट। तो इससे अंदाज़ा लगा सकते हो कि बैटिंग मिल जाए तो आपको थर्टी प्लस रन करते हुए दिख सकती है, बॉलिंग में भी आपको एक दो विकेट निकाल के दे सकती है। वही स्क्रीवेंस की बात करो तो आठ रन बॉलिंग नहीं की, दो रन बॉलिंग नहीं की, छब्बीस रन एक विकेट, तेरह रन एक विकेट, सोलह रन एक विकेट। यहाँ पे ये इसलिए बॉलिंग नहीं की है, यहाँ पे दूसरे बॉलर्स यहाँ पे मौजूद थे जो कि अभी स्क्वाड में अवेलेबल नहीं है, तो वो बॉलिंग कर रहे थे, तो स्क्रीवेंस को बॉलिंग करने का मौका नहीं मिला था। इस मैच में स्क्रीवेंस बॉलिंग करते हुए आपको दिख जाएगी। के मिडवुड बैटिंग सेक्शन में दिया हुआ है ड्रीम इलेवन में, लेकिन प्रोफेशन से बॉलर है, एक ऑलराउंडर मान के चल सकते हो, बॉलर नहीं है ऑलराउंडर है। छः run zero wicket, zero run zero wicket, यहाँ पे मौका नहीं मिला खेलने का। और यहाँ पे बारह रन दो विकेट, सत्ताईस रन जीरो विकेट। और यस पटेल की, सोनाली पटेल की बात करो तो चार रन जीरो विकेट, सात रन चार wicket, zero run zero run एक विकेट, चार रन एक विकेट और यहाँ पे नौ रन जीरो विकेट। तो ये इनका सोनाली पटेल का थोड़ा स्टैट्स है। यहाँ पे चार विकेट एक ही मैच में लेते हुए दिखी थी और फास्ट बॉलर है तो इस पिच पे भी अच्छा करते हुए आपको दिख सकती है। केटी उल्फे पहले मैच में दो रन जीरो विकेट, दूसरे में सिर्फ दो विकेट लिया, बैटिंग करने का मौका नहीं मिला। तीन रन एक विकेट, सात रन एक विकेट, एक रन एक विकेट। के, केटी उल्फे जो है वो एक डिसेंट बॉलर है, एक विकेट आपको लेते हुए दिख सकती है अगर खेल रही है तो। यस ह्यूक्स को अभी तक चांस नहीं मिला है, देखते हैं इस मैच में क्या होगा। मिया रॉगर्स का मुझे उतना ये नहीं लग रहा कि चांस मिलेगा और गायत्री गोले का भी नहीं लग रहा है। ई थॉर्पे को मौका दिया जा सकता है, यस ह्यूक्स को मौका दिया जा सकता है अगर मैक्लियोड नहीं खेलती है तो। यहाँ पे अगर मैक्लियोड की जगह पे यस ह्यूक्स को मौका मिल सकता है और ये एमा थॉर्पे को किसी की जगह पे लाया जा सकता है। तो इनके टीम में चेंजेस होने का चांसेस बहुत ज़्यादा है। चेंजेस एक दो चेंजेस हमें देखने को मिलेगा, देखते हैं कि कौन अंदर आता है और कौन बाहर जाता है। और बैटिंग ऑर्डर में भी यहाँ पे थोड़ा बहुत चेंजेस हो सकता है, क्योंकि जो केटी मिडवुड है वो दो मैचेस में ओपन कर चुकी है, फर्स्ट और सेकंड मैच में। उसके बाद के जो तीन मैचेस थे उसमें नीचे बैटिंग करते हुए दिखी थी, मिडिल ऑर्डर में या लोअर ऑर्डर में। तो चांसेस है कि केडी मिडवुड भी ओपन कर सकती है और स्क्रीवेंस और गार्डनर आपको ऊपर बैटिंग करते हुए भी दिख सकते हैं। दत्तानी को डिमोट किया जा सकता है इस मैच में, देखते हैं कि क्या होगा। प्रोबेबल इलेवन से और बैटिंग ऑर्डर मिल जाए तो मैं आपको ज़रूर शेयर कर दूंगा। तो यहाँ से देखो, यहाँ पे थोड़ा मैंने सेग्रीगेट किया हुआ है, यहाँ से आपको इजीली हो इजी हो जाएगा कि किसको पिक करना है और किसको आप ड्रॉप कर सकते हो। Must pick players Western Storm से F Morris, Sophie Love, Georgia Hennessy, Alex Griffiths या फिर नेटुराइट। वही सनराइजर्स की बात करूँ तो गार्डनर, स्क्रीवेंस, मिडवुड और सोनाली पटेल, ये यहाँ से मस्ट पिक हो गए। तो डिफरेंशियल पिक कौन से हो सकते हैं? देखो यहाँ पे लॉरेन परफिट ओपन करते हुए दिख रही है, फॉर्म अच्छा नहीं है, इस टीम पे बड़ा करते हुए दिख सकती है लॉरेन परफिट, इसीलिए यहाँ पे इसको डिफरेंशियल पिक में रखा हुआ है। लॉरेन फिलर, स्टीफन हचिन्स और एमा कॉर्नी। सनराइजर्स की बात करूँ तो एमा कार बहुत अच्छी डिफरेंशियल पिक रहेगी विकेट कीपिंग सेक्शन से, क्योंकि ओपन कर रही है और जो नेट रैथ है वो नीचे बैटिंग कर रही है, तो चांसेस ज़्यादा रहेगा एमा कार को बैटिंग का और रन्स बनाने का मौका भी ज़्यादा रहेगा और प्लेयर भी अच्छी है, प्लेयर भी बुरी नहीं है कि हम ड्रॉप कर दें।
दत्तानी एक डिफरेंशियल पिक हो सकती है, ग्रिफिथ डिफरेंशियल पिक और हेज ब्राउन ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना, बहुत अच्छी डिफरेंशियल पिक रहेगी। ग्रैंड लीग में किस किस को ट्राई कर सकते हो, मतलब ट्राई करने का मतलब है कि प्लेयर आपको कभी कभार पॉइंट देते हुए दिख जाएंगे, हर मैच में ये पॉइंट नहीं देंगे, इसीलिए यहाँ पे कैन ट्राई लिखा हुआ है। तो वेस्टर्न स्टॉर्म से एन होलैंड और एच कॉम्बे को आप ट्राई कर सकते हो, सनराइजर से के उल्फे को, के कैस्टल या फिर एमा थॉर्पे को आप ट्राई कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने जो ड्रीम टीम बनाई है, मेरी ड्रीम इलेवन टीम ऑलमोस्ट 90% यही टीम रहेगी। एक दो चेंजेस हो सकता है अगर कोई प्लेयर नहीं खेलता है तो, या फिर बॉलिंग सेक्शन में कोई अच्छा प्लेयर मुझे मिल जाता है तो हचिन्स को मैं ड्रॉप कर सकता हूँ। लॉरेन फिलर को मैं नहीं करूँगा, हचिन्स को मैं ड्रॉप कर सकता हूँ इस मैच में। तो यहाँ से देखो विकेट कीपर में आप नेटवर्थ को ले सकते हो और सिलेक्शन परसेंटेज भी बहुत ज़्यादा है, सेफ रहेगा नेटवर्थ को ले लोगे तो। लेकिन मैं यहाँ पे एमा कार के साथ जा रहा हूँ। यहाँ से केटी मिडवुड को लिया हुआ है, Sophie Luff, Georgia Hennessy, J Gardner, F Morris, Alex Griffiths और स्क्रीवेंस को लिया हुआ है। एस पटेल, लॉरेन फिलर और हचिन्स को लिया हुआ है। कैप्टन मेरी हेनेसी रहेगी इस मैच में और वाइस कैप्टन फी मॉरिस को किया है। आप चाहो तो वाइस कैप्टन ऑप्शन है, सोफी लफ है, एलेक्स ग्रिफिथ्स है, स्क्रीवेंस को भी कर सकते हो, गार्डनर को भी करके चल सकते हो। ये चार प्लेयर जो हैं वो वाइस कैप्टन के लिए अच्छे ऑप्शंस रहेंगे। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो कमेंट करके ज़रूर बताना, लाइक और शेयर भी कर देना। सब्सक्राइब नहीं किए हो तो नीचे सब्सक्राइब का बटन दिख ही रहा होगा, फ्री सब्सक्राइब है भाई, पैसा चार्ज नहीं कर रहे हैं, कोई भी पैसा आपसे नहीं मांग रहा है। सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब कर लो। चलो मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।